हेलो दोस्तों, CBSE board class ten and twelve के छात्रों के लिए CBSE बोर्ड की तरफ से बहुत ही बड़ी ऑफिशियल खबर निकल के सामने आ रही है। CBSE बोर्ड ने जो है क्लास टेन एंड ट्वेल्व के term वन के एग्जाम्स को लेकर जो है एलओसी जारी कर दिया है। एलओसी जो क्लास टेन एंड ट्वेल्व हर एक स्टूडेंट्स के लिए बहुत ही ज़्यादा जरूरी होने वाला है। इस बार कई सारे चेंजेस किए गए हैं। अगर आप एलओसी को ध्यान से नहीं समझते हैं कि एलओसी क्या होता है और एलओसी में जो आपको जो प्रोसीजर जो है आपको स्कूलों में अब फॉलो करना है, उन बातों को ध्यान से नहीं समझते हैं, तो आप लोग जो है क्लास टेन एंड ट्वेल्व के term वन एग्जाम्स में जो है आप लोग बहुत ही बड़ी गलती करने वाले हैं। सबसे पहले समझिए CBSE बोर्ड ने एलओसी जारी किया है। एलओसी क्या होता है? CBSE board term one exams में जो भी कैंडिडेट शामिल होने वाले हैं, चाहे वो क्लास टेन के हों या क्लास ट्वेल्व के हों, तो एलओसी का मतलब होता है लिस्ट ऑफ कैंडिडेट। यानी CBSE बोर्ड जो है term वन एग्जाम्स में जो भी छात्र शामिल होने वाले हैं उन सभी छात्रों की जो है एक लिस्ट स्कूलों के पास भेजती है, जिसे हम लिस्ट ऑफ कैंडिडेट कहते हैं। और साथ ही साथ CBSE बोर्ड ने एग्जामिनेशन फीस के लेकर भी जो है बड़ी अपडेट दी है कि क्लास टेन के छात्रों को पाँच सब्जेक्ट आपके हैं, क्लास ट्वेल्व के छात्रों के पास अगर पाँच सब्जेक्ट हैं या आपके पास एडिशनल सब्जेक्ट है यानी कि आपके पास छः है, तो आपके कितने फीस आपको देने होंगे। तो ये भी जो है पूरी कंप्लीटली इस वीडियो में आपको बताने वाले हैं, जो क्लास टेन एंड ट्वेल्व दोनों ही छात्रों के लिए इंपॉर्टेंट होने वाला है। तो एलओसी को लेकर जो है सबसे पहले जो आपको ध्यान रखना है, CBSE बोर्ड ने पूरी कंप्लीटली दो पन्नों का सर्कुलर जारी किया है, लेकिन मैं आपको इसमें वो बताने वाला हूँ जो आपके लिए जरूरी है, जो आपको ध्यान देना है आपके स्कूलों में जब के लिए जब बुलाया जाए एलओसी को चेक करने के लिए, तो आपको कौन कौन सी बातें ध्यान रखनी है वो आपके लिए मैं बताता हूँ। एलओसी में कई सारी बातें लिखी गई है। सबसे पहले CBSE बोर्ड ने कहा है कि एलओसी जो आपका सबमिट होगा, यानी एलओसी का जो टाइम टेबल CBSE बोर्ड ने बनाया है उसी टाइम पीरियड के अंदर जो है एलओसी हर एक स्कूलों को सबमिट करना होगा। यानी आपको भी वेरिफिकेशन जो करनी होगी एलओसी की, आपको उसी टाइम पीरियड के अनुसार करना होगा, क्योंकि CBSE बोर्ड ने साफ साफ अगेनली इस चीज़ को मेंशन किया है कि परीक्षाओं का जो डेट है वो आपका पोस्टपोन नहीं होगा। यानी कि नवंबर दिसंबर में जो CBSE बोर्ड ने टाइम टेबल बनाया है उसी टाइम टेबल में, यानी तय टाइम टेबल में ही जो है क्लास टेन एंड ट्वेल्व दोनों ही छात्रों का जो है term वन की परीक्षाओं को करवाया जाएगा। ये पहला पॉइंट जो है CBSE बोर्ड ने सर्कुलर में मेंशन किया है, जो क्लास टेन एंड ट्वेल्व दोनों ही छात्रों के लिए इंपॉर्टेंट होने वाला है। तो सबसे पहले जो है पहला पॉइंट आपने जाना। अब दूसरा पॉइंट जान लीजिए CBSE बोर्ड ने क्या कहा है एलओसी में। दूसरा पॉइंट CBSE बोर्ड ने कहा है कि एलओसी में जो आपकी तमाम डिटेल्स होती है, एलओसी में क्या होता है, बेसिकली क्लास टेन एंड ट्वेल्व के छात्रों को जो है स्कूलों में बुलाया जाता है, जिसमें लिस्ट ऑफ कैंडिडेट जो CBSE बोर्ड ने जो छात्रों की जो लिस्ट भेजी होती है उसमें क्या होता है, एक इस तरीके से जो है आपका एक पेज होता है, जिसमें क्या होता है इस साइड आपकी फोटोग्राफ्स होती है, आपका नेम होता है, आपके स्कूल का नेम होता है, आपके फादर नेम होते हैं, मदर नेम होते हैं, आपके पास जो भी सब्जेक्ट है, यानी कि आप क्लास टेन के हों या क्लास ट्वेल्व के स्टूडेंट्स हो, आपने जो भी सब्जेक्ट के लिए जो है term वन एग्जाम्स में आप बैठने वाले हैं वो हर एक सब्जेक्ट का जो है यहाँ पे पूरी कंप्लीट नेम होता है विथ कोड, यानी हर एक सब्जेक्ट की कोड के साथ नेम होता है। तो आपको यही सारी तमाम डिटेल्स आपको एलओसी में चेक करना होता है। और यहाँ पर जो है आपको नीचे जो है आपके साइन होते हैं, आपके फादर के साइन होते हैं और मदर के साइन होते हैं। वो साइन इसलिए होता है कि आपने जो ये तमाम डिटेल्स है आपने अच्छी तरीके से पढ़ लिया है, इसमें कोई भी गलती नहीं है। क्योंकि अगर आप लोग यहाँ पे साइन कर दिया, मान लिया आपने बिना पढ़े साइन कर दिया, यहाँ सब्जेक्ट कोड अगर गलती है तो अगर आपने बेसिक ले रखा है तो आपको स्टैंडर्ड का ही पेपर देना पड़ेगा। या आपका नेम में कोई गलती है और आपने बिना जो है देखे साइन कर दिया तो आपका वो नेम गलत ही रहेगा। CBSE बोर्ड इसको जो है बाद में एडिट का ऑप्शन नहीं देती है, यानी सही करने का ऑप्शन नहीं देती है। तो इसलिए भी जो है बहुत ही जरूरी हो जाता है टेन एंड ट्वेल्व को एलओसी को अच्छी तरीके से समझना।
तो एलओसी में मैंने आपको बताया ये तमाम डिटेल्स होते हैं, तो यही आपको चेक करना होता है। तो यहाँ पे पूरी कंप्लीटली CBSE बोर्ड ने बताया है एलओसी को लेकर जो एक रेड पॉइंट में CBSE बोर्ड ने यहाँ पे मेंशन किया है। देखिए 21 में, जैसे कि मैंने आपको बताया एलओसी में जो आपके साइन होते हैं फादर के, मदर के, वो आपके साइन एक बार आपने साइन कर लिया, साइन कर दिया और आपका सब्जेक्ट कोड में कोई गलती है या नेम में गलती है तो CBSE बोर्ड जो इसका करेक्शन का विंडो जो है इस साल अवेलेबल नहीं करने वाला है। लास्ट ईयर जो है ये अवेलेबल था, इस साल से ये अवेलेबल नहीं होगा। तो इसलिए भी जो है दसवीं बारहवीं छात्रों के लिए एलओसी समझना बेहद ही जरूरी होने वाला है। तो एलओसी में जो है आपको क्या क्या चेक करना है मैं सबसे पहले आपको बताता हूँ। सबसे पहले जो है क्लास टेन एंड ट्वेल्व दोनों ही छात्र इस वीडियो को ध्यान से देखिएगा। क्लास टेन एंड ट्वेल्व दोनों ही छात्रों को लेकर जो है एक साथ मैं आपको बात करने वाला हूँ। क्लास टेन और ट्वेल्व दोनों ही छात्रों को जो सबसे पहले चेक करना है, सबसे पहले आपको अपना नेम चेक करना है कि आपका नेम की जो स्पेलिंग है वो सारी चीज़ें सही है या नहीं सही है। दूसरा आपको फादर नेम चेक करना है कि वो जो है नेम प्रॉपर है या नहीं है, उसमें स्पेलिंग मिस्टेक तो नहीं है। मदर नेम चेक करना है और साथ ही साथ मेन और सबसे ज़्यादा ज़रूरी जो दसवीं बारहवीं छात्रों को चेक करना है, आपके जो भी सब्जेक्ट के नेम होंगे सब्जेक्ट के कोड को अच्छी तरीके से चेक करिए। इसको लेकर CBSE बोर्ड ने सर्कुलर में हर एक सब्जेक्ट का जो है कोड दे रखा है। यहाँ पे जो है आपको दे रखा है क्लास टेन के छात्रों को जो सब्जेक्ट का आपका कोड चेक करना होता है उसमें सबसे ज़्यादा जरूरी है आपको हिंदी का कोड चेक करना है, क्योंकि आपको पता होगा इंडिया में जो है दो हिंदी चलाई जाती है, जिसका एक जो है हिंदी ए होता है और दूसरा हिंदी बी होता है। तो कई बार क्या है कि गलती हो जाती है, स्कूल की तरफ से गलती हो जाती है और आपका जो कोड है अलग डल जाता है। यानी कि आपका कोड जो है आपको ये चेक करना है कि आपके पास अगर हिंदी है, यानी कि आपके पास जो है सब्जेक्ट में हिंदी है, मेन सब्जेक्ट में हो या एडिशनल में हो, आपके पास हिंदी है तो आपको चेक करना है कि आपके पास हिंदी ए है तो उसका कोड जो है जीरो जीरो टू होना चाहिए, हिंदी बी आपके पास है तो उसका कोड जो है जीरो एट फाइव होनी चाहिए। ये हर एक छात्रों के लिए ज़रूरी है।
आठ चार सौ चार सौ चार सौ, जी हाँ, याद कर लीजिए नंबर, क्योंकि अब आपके हर एक डाउट का आंसर्स मिलने वाला है आपको सीधे व्हाट्सएप नंबर पे। चाहे मैथ का क्वेश्चन हो, फिजिक्स हो, केमिस्ट्री हो, बायोलॉजी हो, आपके हर एक डाउट और क्वेश्चन का सॉल्यूशन मिलेगा आपको सीधे आपके व्हाट्सएप नंबर पे। बस आप अपने मोबाइल में आठ चार सौ चार सौ चार सौ मोबाइल नंबर को सेव कर लीजिए, चैट ओपन कीजिए, फिर आपके चाहे किसी भी क्वेश्चंस में डाउट हो, बस क्वेश्चंस की photo kheecho, क्वेश्चंस को crop karo, 5 second में आपको तुरंत Video Solution यहाँ पे मिलेगा। चाहे Class 6 टू 12 का क्वेश्चन हो, IIT-JEE mains and advance के क्वेश्चन हो, CBSE बोर्ड के क्वेश्चन हो या स्टेट बोर्ड के क्वेश्चन हो, तो आप अभी जाइए 8400 400 पर अपने सवाल Whatsapp करिए और अपने सभी Doubt को आउट करिए। लिंक डिस्क्रिप्शन में है।
है इसलिए ज़रूरी है कि मान लिया जो है आपका हिंदी ए यहाँ पे लिखा हुआ है लेकिन कोड जो है ये वाला डला हुआ है, तो इस कारण क्या होगा आप साइन कर देंगे तो आपका क्या होगा जब पेपर में आप लोग एग्जाम देने जाएंगे तो आपको हिंदी बी का पेपर मिलेगा। ये जो है गलती आप ना करें, तो ये चीज़ आपको चेक करनी है हिंदी में आपको जो है। और मैथमेटिक्स में जो है ये भी ध्यान दे दीजिएगा कि आपके पास बेसिक है स्टैंडर्ड है तो आप लोग ये कोड चेक कर लीजिए। आपके पास स्टैंडर्ड है तो जीरो फोर वन होना चाहिए, बेसिक है तो टू फोर वन जो है आपका कोड होना चाहिए। सब्जेक्ट के बगल में कोड नीचे लिखा रहता है। एलओसी आप लोग जब साइन करने जाएंगे स्कूलों में तो आपको जो है तमाम चीज़ें जो है ये पूरी तरीके से स्कूल आपको पहले दिखाएंगे कि आप लोग देख लीजिए, हर एक चीज़ चेक कर लीजिए। क्लास ट्वेल्व के छात्रों को जो चेक करना है आपको भी जो है हिंदी सब्जेक्ट को चेक कर लेना है, क्योंकि आपकी भी हिंदी दो है, एक हिंदी कोर है और हिंदी इलेक्टिव है। अगर आपके स्कूलों में आपके पास जो है हिंदी कोर आपको पढ़ाई जा रही है तो आप हिंदी कोर का ये कोड जो है आप लोग चेक कर लीजिएगा। अगर आपके पास इंग्लिश कोर है तो आप लोग ये कोड चेक कर लीजिए, इलेक्टिव है तो आप लोग जो है ये कोड को अच्छी तरीके से देख लीजिए।
संस्कृत को लेकर देख लीजिए और साथ ही साथ उर्दू को लेकर देख लीजिए। तो इस तरीके से जो है अब यहाँ पर जो है एक और चीज़ मैं आपको बता दूँ, कुछ लोगों के माइंड में आ रहा होगा कि हम लोग साइंस के लिए क्यों नहीं चेक कर रहे, यानी क्लास टेन का साइंस के लिए क्यों नहीं चेक कर रहे, एसएसटी के लिए क्यों नहीं चेक कर रहे। एसएसटी को लेकर और साइंस को लेकर इसलिए नहीं कर रहे हैं क्योंकि वो एक ही सब्जेक्ट है, पूरे भारत में एक ही सब्जेक्ट है, तो आपको जो है उसमें चेंज करने की जरूरत नहीं है। तो जो आपके सब्जेक्ट जो है डबल डबल होते हैं उसमें आपको चेक करने की जरूरत होती है। तो आई होप आप लोग समझ गए कि आपको क्या चीज़ जरूरी है जो आपको एलओसी में चेक करना है क्लास टेन एंड ट्वेल्व दोनों छात्रों के लिए। तो आई होप जो है आप लोग समझ गए कि क्लास टेन के छात्रों को या क्लास ट्वेल्व के छात्रों को जो है एलओसी में कौन कौन सी बातें हैं जो आपको ध्यान रखनी है एलओसी को चेक करते समय। एग्जामिनेशन फीस को लेकर जो है मैं आपको इसके जस्ट बाद जो है आपको दूसरा वीडियो देने वाला हूं, क्योंकि वीडियो काफ़ी ज़्यादा बड़ा हो जाएगा। तो एग्जामिनेशन फीस को लेकर जो है क्लास टेन एंड ट्वेल्व दोनों छात्रों के लिए जो है डिटेल में आपको कवर करने वाला हूँ कि एग्जामिनेशन फीस में जो है कई बार क्या होता है कि स्कूल आपसे ज़्यादा फीस ले लेते हैं, कई बार क्या होता है कि आपको मालूम नहीं होता, लैक ऑफ नॉलेज के वजह से जो है कई सारी फीस में भी जो है कई सारी गलतियाँ होती है। तो वहाँ पर भी आपको क्या चेक करना है, आपको अच्छी तरीके से पता होना चाहिए कि कौन सब्जेक्ट के लिए जो है आपको कितनी फीस CBSE बोर्ड ले रही है, और उतना ही आपको माइंड में रखना है कि इतनी फीस लग रही है तो मुझे इतना ही देना है, उससे ज़्यादा आपको नहीं देना है। और भी जो कई सारी जानकारी है जो है आपके CBSE बोर्ड ने कहा है कि एग्जामिनेशन फीस को जो है इस टाइम पीरियड के बीच में आप लोग सबमिट नहीं करेंगे तो आपको एडिशनली दो हज़ार रुपये आपको फाइन के रूप में देना पड़ेगा, जिसे हम लेट फीस भी कहेंगे। तो ये सारी जानकारी जो मैं आपको इसके जस्ट बाद यानी कि बाद के जस्ट बाद जो है उसके बाद वीडियो आने वाली है, तो वो वीडियो मैं पूरी कंप्लीटली कवर करने वाला हूँ। तो फिलहाल इस वीडियो में इतना ही बच्चों, एलओसी को लेकर आप लोग समझ ही होंगे। अगर फिर भी कोई डाउट है डाउट है तो नीचे कमेंट सेक्शन में आप लोग नीचे कमेंट करके बता सकते हैं। तो अभी की इस वीडियो में इतना ही बच्चों, चैनल पे पहली बार आए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलिएगा, क्योंकि इसके जस्ट बाद जो है आपके लिए इंपॉर्टेंट वीडियो आने वाली है। इसी तरीके से term 1 को लेकर जो है और भी हम अपडेट जो है आपके लिए प्रोवाइड कराते रहते हैं। तो हमारे चैनल पर पहली बार आए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल मत भूलिएगा। जय हिंद बच्चों।